Dear student, आज हम 12th class biology से chapter number 7, evolution का जो second part है वो discuss करेंगे, जो कि evidences of evolution से related रहेगा, कि evolution को कौन से कौन से जो evidences हैं, वो उसको prove करते हैं, सही साबित करते हैं, तो इसमें हम इस part में साथ में homologous, analogous organs भी देखेंगे, और साथ में कुछ adaptive radiations हैं, वो भी हम देखें किस परकार से उन्होंने evolution में बड़ा important role play किया है, तो start करते हैं, evidences for evolution से, तो सबसे पहले जो evidence हैं, वो fossil evidence, तो fossil क्या होते हैं, remains of hard part of life forms found in the rocks, तो चटानों में कुछ जीव जन्तुओं के जो कठोर बाग हैं, वो मिलते हैं, और उनके कुछ uns भी मिलते हैं, remains का मतलब कुछ बाग उनके, ओ सकता पूरे बाग ना हो, कुछ छोटे बाग जिसको uns भोलते हैं, तो इसलिए इनको जीवासम भोला जाता है, जो रोक सहीं चटानने हैं, वो sediments, वो एक के बाद एक परते बनाती हैं, और जो ये arrangement of sediments one over other, during the longest history of earth, जो दर्ती के इतियास में, कापी टाइम था कि जो ये परते हैं, अलग अलग जमती गई, और जिससे जो दर्ती है, वो बनती गई, उसकी परते हैं, वो बनती गई, और different aged rock, sediments contain fossils of different life forms, अलग अलग जो परते हैं, दर्ती की, जो सबसे पहले परते हैं, इसका मतलब वो पहले प्रिपरजेंट, extinct organisms, जो भी ये जीवासम मिलते हैं, तो ये बिलूप्त ओर्गनीजम सको बताते हैं, कि जो आज दर्ती पर नहीं मिलते हैं, जैसे डाइनसोर हैं, डाइनसोर के जो कंकाल मिलते हैं, अलग लग परतों से, तो यही बताते हैं, कि एक टाइम पर वो भी कही जो दर्ती पे रहते थे study of fossil indicator यदि हम इनकी study करते है fossils की तो इसे geological period in which they exist हमको उस time का पता लग जाता है जब वो जीवदर्ती पे रहा करते थे पैलेंटोलोजिकल एविदेंस क्या आते है study showed that life forms varied over time तो इनका इमानना है कि जो जीवजन्तु हैं दर्ती पे जो जीवन है वो काफी time के बाद बदलता गया है और कुछ certain life forms are restricted to certain geological time span तो कुछ जो जीवन है वो केवल कुछ ही time पे पाया जाता है जो अलग-अलग time span ने देखे हैं अब एक अरब साल पहले क्या था दो अरब साल पहले क्या थे तीन अरब साल पहले तो अलग-अले time पे कुछ restricted time period में ही कुछ जीव है वो पाय जाते हैं और काफी बार ऐसा हुए है दर्ती के इतियास पर कि काफी सारी जो नई नई फॉम्स है वो भी बनी है नई जो स्पीसिज है वो भी विक्सित हुई है उसके बाद है embryological evidences तो इसको सबसे पहले Ernest है कल नाम की scientist ने बताया था और उन्होंने क्या उजर्व किया था कुछ certain features देखे थे कब जो embryonic stage होती है जब बुरून विक्सित कर रहा होता है जो mother worm होता है लग-लग जो organisms हैं उनके उनके अंदर और जिनके अंदर जो उसने जाज़तर study कि वर्टीब्रेट्स के जो fetus हैं जो embryonic development है वो study की तो वो कुछ characters उन्होंने embryonic stage में देखे जो की adult के अंदर वो character absent थे तो जिसमें उनने जब वर्टीब्रेट्स के embryo को study किया जिसमें human के embryo भी देखें तो उनके अंदर एक row of vestigial gills slits है जो वेस्टीजिल का मतलब है वो और जो पहले functional थे लेकिन आज वो बिना हम जब उनका यूज नहीं करते हैं तो वो खतम होते रहते हैं जैसे टेल है human में टेल वोन पाई जाती है लेकिन टेल मारे ancestor में मिलते थी आज वो प्सेंट है तो एसटीज लो में आ जाती है तो कुछ गिल स्लीट्स का मतलब है गिल के कुछ छिद्र वो बिहाइंड दे हैड मतलब वो सिर के पिछे वाले बाग में पाए जाते थे जो हुमन फिटस में भी थे हुमन जो इंब्रियों था उनके अंदर भी तैसरवाती फेज में लेकिन ये फंक्शनल किन में रहते हैं कर्णून वो ये खतम करता रहता है जो भी structure है extra structure कार्ल अर्नेस्ट वोन वेर एक अलग साइंटिस्ट है जिन्होंने नोट किया कि जो इंब्रियो है एक इंडिवीजुल का जो इंब्रियो है वो कभी दूसरे इंडिवीजुल के अडल्ट में पास नहीं होता है उसका एक स् बाती फेज में वो एक जैसे जुरूर लगते हैं लेकिन बाद में वो चेंज हो जाते हैं जिस भी अडल्ट की information उनके DNA में है वही अडल्ट भी बनाते हैं उसके बाद हॉम ओलोगी या फिर हॉम ओलोग सोर्गन और गन्स हैविंग 2003 Fortune ये वहर्गन होते हैं जो काम तो अलग लग करते हैं लेकिन इनकी जो इनकी बनते हैं इनकी वह सेम रहती है अड्यग स्टॉक्षा सेम होती है और वह किस चीज चीज की वज़ेसे होती है है divergent evolution divergent का मतलब है एक जगह से निकल के अलग-अलग directions में फैलना उसको बोलते हैं divergent evolution जिसके अंदर क्या होता है एक basic structure है लेकिन जैसे जैसे उसको need दी जाएंगे अलग-अलग तो उसी साब से वो अलग-अलग function करना start कर देगा जिसके अंदर जो एक जगह से निकलना क्या रिप्रेजेंट कर रहे है कि जो भी organism है वो अलग-अलग उनके functions structures के basic structure जिनकी सेम है वो अलग-अलग जुरूर लेकिन उनके ancestors उनके पुर्वों जहां वो कहीं ना कहीं एक ही रहा रहे हैं similarities in protein genes तो जो structure वो किस base पे सेम है क्योंकि उनकी जो proteins हैं के अंदर जो जीन है जिनके पास information होती है तो वो सेम होते हैं कि इनके अंदर diverse organisms के अंदर और bats चमगादर में जो आगे के पंक होते हैं एक इनके पास पाओं होते हैं और जो four limbs जिसको बोला जाता है वेल्स के bats के चित्ता होता है जैसे humans है यह सारे mammals के हमने example देखें इनके अंदर क्या है जो आगे के हाथ या पैर हैं जैसे इंसानों में आत होते हैं बाकी के तो पैर या फिरुपीन या फिर पंक भी हो सकते हैं उनकी जो structure है वो सेम होती है लेकिन function जैसे वेल्स में तैरने का करते हैं व जो structure है वो similar होती है यह जो structure है वो सब के पास पाई जाएंगी जितनी भी structure हमने देखी है फोर लिम्स में यह हर जीव में पाई जाएंगे लेकिन इनके functions है फोर लिम्स के वो अलग-अलग हो जाते हैं vertebrate heart or the brain जो अलग-अलग vertebrates में जो हम heart देखते हैं और brains देखते हैं वो भी homologus organ का एक्जामपल है प्लांट के अंदर भी जो thorn और tendril होते हैं यह stem की modification होते हैं stem से ही बनते हैं लेकि इनका जो काम है वो अलग-अलग होता है जैसे बोगन वेलिया के अंदर जो thorn से वो उसको protection provide करते हैं जैसे ककरबिटा में जो tendrils हैं उसको sport provide करते हैं जैसे बेल में हमने देखा एक spiral type की जो structure होती है वो जब भी किसी sport के around गूम जाती है तो उसको sport में उसको फिर आगे अपने growth करवाने में विक्सित करती हैं मदद करती हैं तो यहां पर हम diagram से idea ले सकते हैं जैसे radius आलना है है humerus bone है carpel है metacarpal phalanges जो की four limbs की bones होती है जो human के अंदर है यह और दूसरे जो अलग अलग जैसे tiger या cat है whale है bat है इनके अंदर हम को यह सारी structure हो देखने को मिलती है जिसे basic structure similar है लेकिन के काम है जैसे bat में flying का काम हो ताउड़ने का जो whale के फिलीप पर होते हैं यह उसको है तरने मदद करते हैं cat के जो पाओं है वो इसको दोड़ने मदद करते हैं और हाथ है जो अलग-अलग activity के लिए यूज के जाते हैं तो यह हो मोलोग ऑर गन के एक्जाम्पल है अलग-अलग जगह से आके केवल एक ही जगह पर यदि आके रहने लग जाते हैं तो उनको उसी साफसे मोडिफाई करना पड़ते हैं जैसे जो अलग-अलग टाइप के इंडिविज लेदी वाटर के इंदर रह रह रहे हैं तो उनको अपने इनने फिलिकफर से बगार हैं तैहरने के लिए वो मोडिफाई करने ही पड़ती है तो ये कन वर्जान्ट इवुल्यूशन मतलब अलग-अलग जगह से आके एक जगह पर एक जगह पर कठा हूं ना लग जीवों का तो जिसके अंदर similar adaptive feature मिलेंगे मतलब इन्वारमेंट में रहने के लिए जीवों को एक ही डंग से विक्सितो ना पड़ेगा और अलग लग जीव हैं जो वो एक ही टाइप के वो function है फिर वहां के उसके जो organ है की प्रकार के जो function है वो करते हुए मिलेंगे काम होता है आई है जो octopus की और mammals की तो यह भी एक परकार के function करते हैं देखने से related काम रहता है इनका अलांकि जो octopus है वो non-corridates में आता है और जबकि mammals हैं वो correlates में आते हैं वो रटिप्रेट में काफी होता है और पैंगवीन के भी जो अलांकि बर्ड है पैंगवीन लेकिन वो भी ज्यादतर पाने में रहता है और जिसकी वजए से उसके भी जो आगे के जो punk है वो फिलिपर्स में modify हो गए है sweet potato है वो root modification होता है जबकि जो potato है simple वो stem modification होता है और function क्या है है इनका food को storage करने का लेकिन modification इनकी जो anatomical structure है root एक अलग structure लिये होती है stem एक अलग structure लिये होता है तो जो potato है वो stem से बना होता है और जो sweet potato शकरगंद होता है वो एक root से मिलके बनता है root का modification होता है काम इनका storage का ही रहता है उसके बाद हम देख सकते हैं पिक से जो birds के wings हैं insect के wings है और वैट के wings हैं classes अलग अलग इनकी बैट ये mammals में आती है ये इंसेक्टा में आती है अर्थ्रोपोडा में birds में आते हैं ये एवस में तो काम सबका उड़ने का है लेकिन structure अलग अलग रहती है इदिन की anatomical structure देखें इंसेक्ट के अंदर कोई bones नहीं मिलेगी लेकिन birds के अंदर हमको humorous और radius moon देखने को मिलेंगी लेकिन जो बैट में humorous radius और अलना तो मिलेगी साथ में phalanges भी देखने को मिलते हैं तो structure अलग अलग है लेकिन functioning के सेम रहते हैं उसके बाद anthropogenic evolution anthropogenic का मतलब है man made जो की मनुष्य ने evolution में क्या role play किया है वो हम anthropogenic evolution में पढ़ते हैं evolution caused by human उसको anthropogenic evolution बोला जा सकता है तो मनुष्य ने क्या किया है man breed, selected plants, animals for agriculture, horticulture, sport and security तो अलग अलग sport and security के लिए या फिर जो agriculture खेती बाड़ी के लिए और जो फलों के उद्यान के लिए time to time अलग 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 जो नई नई species है उनको वो खोजता रहता है नई नई जो development by technology है जैसे उसमें पुरानी species से नई species है कापी सारी हम फसलों की मार्केट में अवलेबल होते रहते हैं इंटेंसिव ब्रीडिंग प्रोग्राम ब्रीड इंटेंसिव का मतलब बहुत जो ज़्यादा बड़े लावल पर किये जाते हैं फास्टम फास्ट जो बतल स्पीड से किया जाते हैं उन्होंने created breeds ऐसी ऐसी पर जाती हैं विक्सित कर जाते हैं अलग-अलग organism से character लिए जाते हैं उनको mix करके एक नई species है वो बनाई जाती है hybrid organism त्यार किये जाते हैं man has created new breeds within 100 of years जो ये breeds त्यार किये हैं मुश्य ने ये केवल कुछ ही सालों का नितिज़ा है कुछ सेंकडों सालों का नितिज़ा हम बोल सकते हैं जैसे जैसे डिस्कवरियों लगी जाता है लेकि नेचर यदि इसी चीज़ को करने लगे तो उसको लाखों साल लग सकते हैं अक्सेस यूज ओफ हर भी साइट्स पैस्टिसाइड और कुछ और एक्जामपल हैं जैसे हम यदि केट ना सको और जो खर्पतवार ना सके खेतों में ज्यादा डालते हैं तो उसकी वज़े से जो प्लांट्स जिसके परती हम ये पैस्टिसाइड हर भी साइड यूज कर र लेते हैं अंटिबायाटिक्स और ड्रक्स हैं, जो हम यूज करते हैं पैसोगनेजम हमारे सिरिज में चलो जाते हैं जो बिमारी यह फेलाते हैं उन्से बचने लिए लेकिन जो एंचिश और ड्रक्स हैं इनकी भी हाई-र्डोज टाइम टुट टाइम को अपडेटव करना है उनके पर इनका सरोना बंद हो जाता है और वो अपने जीन के अंदर कुछ चेंजिज करना स्टार्ट कर लेते हैं तो यह एक जो एंथ्रोपोजैनिक एवोल्यूशन का ही रेजल्ट है और यह यह कुछ ही टाइम का नतीज़ह है है और कुछो सकता है सालों में और यह यह कुछ ही टाइम में अपने आप में जो डियूद आविणूप कर लेते हैं यह नई श्पीचिज वह बना लेते हैं तो conclusion क्या है इस anthropogenic evolution की study का तो evolution एक directed process नहीं है कि इसको पहले से fix हो कि यह चीज बनानी है यह किस चीज के उपर depend करता है यह अपनी जो normal environmental condition उसके उपर depend करता है यह stochastic process होती है जो कि own chance event किस चीज के उपर depend करता है जो भी events इसके आसपास के surrounding में present है जो statics environment में रहता है उसकी वजए से जो भी चेंजीज देखता है environment में थोड़े थोड़े करके उसी चाप से इनके अंदर mutations आप नहीं है और mutations जो जीव है वो नई-नई variation अपने अंदर लेके आता है उसके बाद industrial melanism यह भी anthropogenic evolution का एक हम example रूप में भी समझ सकते हैं इसको कुछ कीटों को इकठा किया गया तो उनके अंदर क्या पाया गया कि इंड़स्ट्राइजेशन से पहले उद्योग इकरन जो विक्सित हुआ उद्योग जो कारखाने लगते हैं तो कीवनियों से बहुत ज़्यादा दूवा वगरा जो निकलता है और दूवा निकलने की वज़ेसे जो ट्री ट्रंक है उनके उपर जो ये दूवा इकठा होता रहता है और उसपे जो कीडे वगरा पाये जाते हैं उनमें किस प्रकार का जो चेंज है वो देखने को मिलता है तो उसके बारे में ये industrial melanism बताता है, melanism मतलब रंग का बदलना, industrial मतलब industries की वज़े से, तो 1850 में जब हमने ऐसे ही कीटों को इकठा किया, तो उस टाइम पे white winged moth, जो सफेद पंक वाड़े, जो कीडे थे, वो ज़्यादा पाए जाते थे, किसे dark winged moth से, या फिर जिनको melanized moth भी बोला जाता है, black color moth से ज़्यादा मिलते थे, लेकिन जैसे industrialization शुरूँ आउदियों की करन हुआ, जाज़ादा कारखाने लगे, तो 1920 में जब ऐसे ही, इसी परकार का जो experiment किया गया, तो उसी area से, तो जो proportion है, वो reverse हुआ मिला, reverse का मतलब है, जो dark winged के moth थे, जो काले punk वाले कीड थे, वो ज़्यादा मिले, और जो white colored के कीड थे, वो कम मिले, तो conclusion क्या है, इसका area lacking industrialization, जो area जहाँ पर industrialization नहीं पाया जाता है, जैसे rural areas होती है, वहाँ पर जो melanic moths होते हैं, जो dark color के, जो कीड होते हैं, जिनका punk, जो काले रंग के होते हैं, तो वो कम पाये जाते हैं, और in mixed population, किसी भी mix पर जाती है, जिसके अंदर black और white color के जो moth हैं जो better adapted कर लेता है अपने आपको, वो ही survive कर पाएगा, जबकि जो नहीं कर पाएगा, अपने आपको adapt है, तो वो जल्दी से जल्दी death उसकी हो जाती है, वो population है, इनकरी जूशी की रहती है, जो की अपने आपको adapt करता है, तो इसका हम fix एक idea ले सकते हैं, जैसे 1850 के टाइम प जैसे हम पेक लाइकन ग्रो करता था और लाइकन हमेशा ऐसे एरिया में ग्रो करते हैं, जहां पे pollution नहीं होता है, लेकिन जैसे industrialization हो, यह pollution बड़ा, तो जो tree trunk है, उनके उपर, जो लाइकन हो भी खतम हो गए, जिसके वज़े से white थे, और जो suit बगारा है, वो इकठा होता ग बड़ा, और वो किस वज़े से ज़्यादा संक्यान की सर्वाईव कर पाई, क्योंकि जो birds इनको खाते हैं, तो जिस परकार के background पे रहेंगे, यदि उस पर असानी से दीख जाते हैं birds को, तो उनको असानी से पर जो birds हैं या पर predator उनको खा जाते हैं, तो पहले क्या थे जो white color के मौत क्यों सर्वाईव कर पाते थे, क्योंकि white color का trunk था जिस पर रहते थे, वो आसानी से नहीं दीख पाते थे, और बाद में, जो white color के मौत वो कतम क्यों, तो यह dark वाले क्यों सर्वाईव करके, क्योंकि जो dark color का, जो trunk, tree trunk है, एड की साख आए हैं, वो इनको बचा लेत predator को असानी से नहीं दीख पाएगा, इसलिए बचा रहेगा, लेकिन black color का कीट है, वो असानी से इस white background में, वो असानी से दीख जाता है, जो कि predator के दवारा खालिया जाता है, लेकिन background यदि black हो, sooty area हो, तो उसके अंदर white color का कीट है, वो असानी से दीख रहे है, और जबकि black color का कीट है, वो इतना सानी से निदीख पा रहे है, जिसके वजए से इनका number बढ़ने का यही कारण होता है, जो अपने color को modify नहीं कर पाते हैं, तो वो birds के दवारा खालिया जाते हैं, तो इसके explanation यहां से देखते हैं, जो predators है, will spot a mouth against a contrasting background, जो भी predator होते हैं, जो किन कीटों खाते हैं, birds वगेरा, वो किसी भी mouth को sport करते हैं, पहले उसकी जगा का पता लगाते हैं, किसी background में यदि वो बैठा हुआ है, तो किसी भी tree trunk पे जैसे बैठा हुआ है, contrasting का मतलब अलग होना चाहिए, जैसे black है तो white color का होना चाहिए, तब भी वो sport कर पाएगा, उसको पता पाएगा, industrialization के बाद के periods में, जो tree trunk है, वो dark color के हो जाते हैं, क्योंकि जो industrial smoke है, जो दूआ है, जो शूट के particle है, उनके पर बैठते रहते हैं, under this condition, इन परस्तीतियों में, जो white winged mouth हैं, वो ज़्यादा survive नहीं कर पाते हैं, किस चीज़ की वज़े से, predators की वज़े से, प्री data के द्वारा, before industrialization, industrialization से पहले की क्या condition थी, उस टाइम पर white colored के जो lichen थे, lichen क्या होते हैं, जो algae और fungus का एक associated रूप होता है, जो की unpolluted area में ही पाए जाते हैं, जैसे pollution बढ़ता है, तो खतम हो जाते हैं, तो उस टाइम पर जो trees हैं, उनके पर ये white color के lichen की वज़े से, जो tree white winged moth हैं, वो survive कर जाते थे उस टाइम पर, लेकिन जो dark colored के moth हैं, आसानी से birds के द्वारा pick कर लिये जाते थे, जो की predators का काम करते हैं, moth that were able to camouflage themselves, वो moth जो अपने आपको background में match करके, जो predators को चक्मा देने में, चक्मा देने में, चक्मा दिया जाते है, predators को, अपना background है, वो भी इसी तरीके से रंग बदलता है, जैसा उसको background मिलता है, उसी type का रंग बना लेता है, ताकि जो birds वगएरा हैं, जो सिकारी पकसी हैं, उसको ना देख पाएं, जो army की dress होती ये green color की, जो navy की dress blue color की होती है, तो इनका dress का बनाने का परपजी यही होता है, जो uniform होती है, ता hide in background, मतलब background में वो छुप जाते हैं और survive कर जाते हैं, उसके बाद है adaptive radiation, adaptive radiation मतलब adaptation इक से related, कुछ अलग अलग परकार के जिवों का मनना, अलग अलग environment में यदि वो जाते हैं तो, evolution in given geographical area starting from a point and radiating to other areas of geography, किसी भी एक particular जगह से जब जैवी का सुरू होता है, और वो अलग अल जाता है, अलग अलग area में फैल जाता है, किस बेस पे अलग अलग बाता वरने के बेस पे उसको हम adaptive radiation बोलते हैं, एक्जामपल क्या है इसके, evolution of Darwin finch on the Galapagos island, तो Darwin ने तेरा परकार की जो finch है, जो पकसी है, sparotype के जो पकसी होतने हैं, चिडिया जैसे होतने हैं, तो इनको खो एक ही island के उपर, और उसका कारण क्या था, वैसे तो इनका जो seed eating feature होता है, ज्यादतर बीज खाती है, लेकिन जैसे जैसे इनका जो feeding habit बदला, जैसे कुछ उनमें से insectivores हो जाती है, और कुछ vegetarian feature होती है, तो जिस बेस पे उनके जो beak की, जो size है, beak का जो shape है, चोंच है, उनकी अपने बच्चों को आगे एक थेली सी में रखता है, और क्यों रखता है, क्योंकि उसके अंदर जो भी, जो young born individual होते हैं, फूली developed होके, mother worm से बाहर नहीं आते, वो कुछ ना कुछ development उनकी रह जाती है, जिसकी protection के लिए उस worm, उस broad pouch में उसको रखना पड़ता है, तो Australian marsupials म Australian island continent, तो ये जितने ही marsupials हैं, अलग-अलग परकार के पाई जाते हैं, जुरूर रिंक अंगार हो ही हो, तहें जो इसके पास brood pouch हो, मांस भी हो, तहें अंटेटर भी हो, तहें अलग-अलग ही जांपल हम next slide में भी देखेंगे, कापी सारे type के जो marsupials हैं, वो जब Australia continent पे रह ancestor से निकले हैं, और ancestor marsupial था, लेकिन अलग-अलग जैसे जैसे अलग-अलग उसमें geographical region में चले गए वो, तो उनके अंदर, जो उनका basic रेक्टर है, वो same रहा, जो brood pouch का था, due to adaptive radiation in an isolated geographical area representing different habitats, तो एक special, एक fixed area पे, जो की दूसरों से अलग अलग अईसा geographical area, ऐसा booming अक्षेतर, जो यह radiations है, adaptive radiation, यह पाए जाने का, यह isolated geographical area ही था, जहांपर जो modification अलग-अलग उनको जिवो करनी पड़ी, जिसके वज़ाए से changes है, उनकी external morphology में तो देखने को मिले, लेकिन एक common character है, उनके पास पाया जाता है, उसके बाद है placental mammals in Australia, placental mammals वो हैं, जिनके अंदर जो complete development के बाद, जो young baby है, वो mother mom से बार आता है, तो evolving into variety जो placental mammals, each of which appear to be similar, तो ऐसा ही सिन जैसे marsupials में देखने को मिले, ऐसा ही similar characters, जो placental mammals हैं, Australia में, वो देखने को मिले हैं, उनक corresponding marsupials जैसे ही दिखाई देते थे, इसी को हम parallel evolution भी बोलते हैं, यह थी condition एक जैसे प्रोवाइड की जाती हैं, अलग-अलग type के individual हैं, वो एक specific pattern में, एक मिलते जूलते pattern में ही evolve होते हैं, जैसे placental wolf हैं, और tasmanian wolf हैं, marsupials और tasmanian wolf और जबकि यह placental wolf होता है, है यह wolf ही, बेडी यह हैं, लेकिन इनके इंदर जो character हैं, वो अलग-अलग पाए जाते हैं, parallel evolution को यह represent करते हैं, तो हम यहाँ पर diagram से idea ले सकते हैं, जो Darwin की फिंच थी, इनका जो main habitat था, वो seed ही बिटिंग था, जो इनके पास, सब के पास हैं, लेकिन अलग-अलग character से develop कर लेती हैं, अलग-अलग चौंच का size मिलेगा, जिसकी किसीज की वज़े से जो insectivores है, जो kit वगरा खाएंगी, उनके शाप से उनको change करना पड़ता है चौंच में, और जो insectivores के लावग, जो vegetarian वगरा है, उनकी च का size है, अलग मिलता है, इसी परकार से जो marsupial radiation हम ने देख, example बढ़े, आस्ट्रेलिया के अंदर, जैसे kangaroo है, marsupial cat है, banded antitor है, tiger है, asmanian wolf है, ये सारे marsupials होती हैं, brood pouch इनके पास present होती हैं, और ये common ancestor से ही, अलग-अलग direction में evolve है, इनके पास common character क्या है, marsupials का पाया जाना, bro अलग-अलग environmental condition में, इनके बाकी character तो अलग हैं, लेकिन एक special परकार का character है, वो जुरूर सब के पास common मिलेगा, और जो parallel revolution की बात कर रहे हैं, वो यहां पर हम समझ सकते हैं, एक side में marsupial हैं ये, और एक side में placental mammals है, placental animals बोल सकते हैं, अलग-अलग, तो इनके अंदर, अलग- यहां का placental वर्जन क्या है, और और ऐसलोट, पहली जो ती हैं, बीली हैं एक वरकार की, ये marsupial cat होती है, इसके पास brood pouch होते हैं, इनके सबके पास brood pouch होते हैं, ये भी anti-eater है, लेकिन species अलग-अलग हैं, तो इनके पास common character क्या है, जब ये एक जैसे evolution show करते हैं, प्लेसेंटल का प्लेसेंटल वालों के पास क्या ग्रेक्टर है कि इनके पास यंग बेबी के रूपमेंट जो मदर वोंब से जो इमर्जाउट होता है जो यंग बेबी और complete development के बाद आता है, इनके पास brood pouch में रखना पड़ता है, तो यह parallel evolution जैसे placental है, rest of the world है, marsupial कहां पर पाय जाते हैं, जातर अस्ट्रिलिया के अंदर, तो जैसा evolution बाकी के महादवी पंपी हुआ, ऐसा ही evolution अस्ट्रिलिया के अंदर देखना को मिला है, वर्जन अलग लग ह evolution वो दिखाई देता है कई जगों पर.